हमेशा ज्यादा पूजा पार्ट करने वाला व्यक्ति दुखी क्यों होता है। भागवत पुराण में पूजा पार्ट करने वाले व्यक्ति के दुहक के विशय में कुछ कहावतें दी गई हैं, जो उसके मानसिक और आध्यात्मिक स्थिती के संबंध में संकेत कर सकती हैं। हालांकि यह ध्यान देने योग्य है कि प्रत्येक व्यक्ति का अनुभव अलग हो सकता है और दुहक के कारण भी अलग-अलग हो सकते हैं। पूजा में अहंकार का प्रवेश। यदि कोई व्यक्ति पूजा करते समय अहंकार में रत हो जाता है, तो उसे दुहक का अनुभव हो सकता है। अहंकार के कारण उसकी आध्यात्मिक अनुभव में व्यवहारिक्ता आ सकती है और उसे आध्यात्मिक संतुष्टी की अनुभूती नहीं हो सकती है। उद्धीपन और आत्म विश्वास का अभाव भागवत पुराण में कहा जाता है कि पूजा करते समय व्यक्ति को आत्म विश्वास और उद्धीपन की आवश्यक्ता होती है। अगर उसे यह नहीं मिलता है तो वह असंतुष्ट और दुखी हो सकता है। अभावी भक्ति भागवत पुराण में भक्ति को संपूर्ण समर्पन के साथ आध्यास्मिक जीवन की भावना के रूप में प्रशंसा किया गया है। यदि कोई व्यक्ति पूजा पाठ करने के बावजूद अपनी भक्ति को सम्पूर्णता और समर्पन नहीं दे बा रहा है, तो बह असंतुष्ट और दुखी हो सकता है.